मौरानीपुर में विशाल मांसिक स्वात जन जागरुकता सिविर कायोजन किया गया जहां सी एवम उनकी टीम मुख्य रूप से उपस्थित रही कालकम को छेत्र विधायक ने संबोधित करते हुए कहा कि मान्सिक स्वात सिविर कायोजन इसी कड़ी में किया जा रहा है कोई भी व्यक्त मांसिक रूप से कमजोर न हो सभी स्वास्तर है मांसिक रूप भी उचित परामर्जवत दवाईयों के द्वारा ठीक किया जा सकता है चिकस सक अधिचक डौक्टर आर जी संकवार ने पताया कि सिविर में मांसिक रूप से सम्मधिन मरीजों को डौक्टर काशी राम परामस दाता मनों चिकस सक चिला चिकस साले जासी एवम उनकी तीन द्वारा चिकस से उपचार धानी शुल्प दवाईयों का वित्रण किया जा रहा है मांसिक रोग के लच्छन है जैसे की नीन नाना, चिंता, घवराहर, तनाओ, अब साथ काम में मन न लगना, आत्मत्या करने के विचाराना अंजान भै भूर प्रेद, देवी देटाव आधी की चाया का भै होना, मिल्गी एवं भिहोसी होना आधी के लच्छन पर चिकस से को दिखा कर उपचार कराए कारिकरम में स्वस्थ विवाग के कार्यक कर्मचारियों को प्रेशित पत्र देकर सम्मानित किया गया बड़ी संख्या में लोग वहां सामुदाइक स्वस्थ केंद के समस्थ डॉक्टर के हमकर्मचारी कारिकर में उपस्तित है और उनकी सुब्दा कहां मिलती है और किस लेवल पर मिलती है और क्या-क्या इसमें सुब्दाएं प्रदान सरकार द्वारत की जा रही है इसका उद्दिश में की ही है इसमें जो मानसिक रोग है मुक्ता जो एंजाइटी है डिप्रेशन है ओसीडी है बाइपुलर डिसॉरर है साइकोसिस्ट के मरीग है या आप सीजो फ्रैनी के जो गंबी रोगी है और साथ में जो बच्चे होते जो मानसिक बिकलांग होते हुँ उसके बारे में जानकारी इसमें यह कैम्प के माध्यन से उनका रेश्टेशन किया जा रहा है पहले भी जो कैम्प लगाए गए थे यहां पर मौरानीपुर में तो उनका परिक्षन हुआ था उसके बाद उनको बिकलांग साइटिविट भी जानी कराए गए थे जिलाज तर पर जो रोगी है उनका इसी लेविल पर यहीं पर होगा प्रतेक माय पर जो प्रथम गुरुवार है माय का उसमें यहां पर हमारे टीम द्वारा बिजिट की जाएगी मनोचिक सक्के द्वारा और साथ में उनको और सदियों के साथ सबी तरह की सुबदा दी जाएगी इंडियन प्राइम न्यूस सेन नरेंड कुमार की रिपोर्ट